नमस्कार, आप देख रहे हैं देश रोजाना। मैं हूं बेनजीर हाशमी। बुलेटिन में शुरुआत करेंगे पहले दिन भर की कुछ ताजा सुर्खियों की, फिर बात करेंगे हरियाणा की बड़ी और खास खबरों की। पराली जलाने के मामले में सुप्रीम कोर्ट की हरियाणा पंजाब सरकार को चेतावनी, कहा सख्त आदेश देने को मजबूर ना करें। सुप्रीम कोर्ट ने गलत जानकारी देने पर पंजाब सरकार को लगाई फटकार। हरियाणा सरकार की कार्रवाई से भी सुप्रीम कोर्ट संतुष्ट नहीं। प्रियंका गांधी ने वायनाड लोकसभा सीट से भरा नामांकन, बोली 35 साल पिता मां भाई के लिए कैंपेन किया, पहली बार अपने लिए मांग रही हूं समर्थन। दिल्ली के जामिया यूनिवर्सिटी में दो गुटों के बीच झड़प, झड़प के दौरान कुछ स्टूडेंट्स ने लगाए फिलिस्तीन के समर्थन में नारे। बाबा सिद्दीकी केस में लॉरेंस के भाई के संपर्क में थे आरोपी, हत्या से पहले की थी प्रैक्टिस। दिल्ली जयपुर नेशनल हाईवे पर भीषण हादसा, एक तेज रफ्तार स्लीपर बस ट्रॉले से जा टकराई, तीन लोगों की हुई मौत, सैंतालीस लोग हुए घायल। लखनऊ के एमआई बिल्डर के 16 ठिकानों पर इनकम टैक्स के छापेमारी, ताबड़तोड़ कार्रवाई से कारोबारियों में मचा हड़कंप। बेंगलुरु में हुआ बड़ा हादसा, इमारत ढहने से पांच लोगों की हुई मौत, तो वहीं पांच लोग गंभीर घायल। इसके अलावा कई लोगों के मलबे में फंसे होने की आशंका। आसमान छू रहे सोने के दाम, अठहत्तर हजार सात सौ तीन के रिकॉर्ड हाई पर पहुंचा सोना। इस महीने अब तक तीन हजार पाँच सौ छह रुपये महंगा हुआ, तो वहीं चांदी भी निन्यानवे हजार एक सौ इक्यानवे रुपये प्रति किलो तक पहुंची। ये थी दिन भर की ताज़ा सुर्खियां। अब बात करते हैं हरियाणा की बड़ी और खास खबरों की। हरियाणा में पूर्व महिला पहलवानों में बवाल मच गया है। दरअसल ये बवाल महिला पहलवान साक्षी मलिक की किताब विटनेस पर हो रहा है। साक्षी मलिक ने अपनी इस किताब में बबीता फोगाट को लेकर कई दावे किए। आपको बता दें कि इस पर अब दंगल गर्ल्स बबीता फोगाट और उनकी बहन गीता फोगाट ने भी साक्षी मलिक पर तीखा हमला किया। दोनों बहनों ने साक्षी मलिक की किताब में किए गए दावों को खारिज करते हुए उन्हें खरी खरी सुनाई। आपको ये भी बता दें कि भाजपा नेता और दंगल गर्ल्स बबीता फोगाट ने एक्स पोस्ट के जरिए शायराना अंदाज में साक्षी मलिक के साथ साथ विनेश फोगाट पर भी पलटवार किया है। बबीता फोगाट का कहना है कि साक्षी मलिक बेबुनियाद आरोप लगा रही हैं। कल को वह कह सकती हैं कि बबीता ने उन पर यौन उत्पीड़न के आरोप लगाए। यौन उत्पीड़न में वह बार-बार बेबुनियाद आरोप लगाती आ रही हैं। गीता ने कहा कि साक्षी मलिक यह भी कह सकती हैं कि मेडल गंगा में फेंकने का प्लान भी बबीता का था। हरियाणा में पराली जलाने को लेकर किसानों, कृषि विभाग के अधिकारियों व कर्मचारियों पर लगातार कार्रवाई जारी है। सुप्रीम कोर्ट भी राज्य सरकार की ओर से पराली जलाने से रोकने के लिए तय नीतियों पर सवाल उठा चुका है, जबकि पिछले दस सालों में आंकड़ों की बात करें तो पराली जलाने के मामलों में राज्य की स्थिति काफ़ी सुधरी हुई है। हालाँकि अभी और प्रयास की ज़रूरत है। इस बार धान कटाई की सीजन में सरकार की ओर से पराली जलाने के लिए मामलों को शून्य तक पहुँचाने का लक्ष्य निर्धारित करके विस्तृत योजना लागू करवाया जाता है। हरियाणा के ऊर्जा, परिवहन और श्रम मंत्री अनिल विज ने कहा, सरकार का प्रत्येक विभाग लोगों के लिए है और हर विभाग लोगों पर अप्रत्यक्ष या प्रत्यक्ष रूप से प्रभाव डालता है। दरअसल उन्होंने कहा, जो भी बेहतर होगा उसे किया जाएगा। जल्द ही ऊर्जा, परिवहन और श्रम विभागों की बैठक आयोजित की जाएगी। आपको बता दें कि नई दिल्ली में मीडिया कर्मियों से बातचीत करते हुए अनिल विज ने कहा कि मैं भारतीय जनता पार्टी का संस्कारी कार्यकर्ता हूँ। हमारे लिए विभाग कोई मायने नहीं रखता, हमें तो काम करना सिखाया जाता है। और मैंने तो बुलंद आवाज में कहा था कि हमारी सरकार बन गई तो मुझे चाहे चौकीदार बना देना, मैं वो कार्य भी करूंगा क्योंकि हमें यही सिखाया जाता है। हरियाणा में मेट्रो और रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम आरआरटीएस जैसी सुविधाओं के विस्तार को लेकर मुख्यमंत्री नायब सैनी ने नई दिल्ली में केंद्रीय आवास एवं शहरी मामले में मंत्री मनोहर लाल से मुलाकात की। दोनों नेताओं के बीच कई घंटे बैठक चली, जिसमें हरियाणा और केंद्र से जुड़े अधिकारी भी शामिल हुए। आपको बता दें कि इस मुलाकात में मुख्यमंत्री ने हरियाणा में मेट्रो और आरआरटीएस के विस्तार की मांग की, जिस पर केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल ने कहा कि गुरुग्राम के पालम विहार से एयरपोर्ट तक मेट्रो को जोड़ने पर अध्ययन किया जाएगा और दो अलग-अलग लाइन बिछाने पर भी संभावनाएं तलाशी जाएंगी। वहीं इसी तरह बहादुरगढ़ से असोदा मेट्रो लाइन का अध्ययन, बल्लभगढ़ से पलवल, गुरुग्राम के सेक्टर 9 से वाडसा एम्स, दिल्ली के ढांसा से वाडसा एम्स का अध्ययन, सराय काले खां से पानीपत तक जाने वाली आरआरटीएस को करनाल तक बढ़ाने का अध्ययन होगा। हरियाणा में 27 सितंबर से अनाज मंडी में किसान धान की फसल लेकर पहुंचने लगे। अब तक फरीदाबाद के बल्लभगढ़ अनाज मंडी में कितनी धान की फसल की खरीद हो चुकी है, इसी को लेकर बल्लभगढ़ मार्केट कमेटी के सेक्रेटरी इंद्रपाल से बातचीत की। वहीं इंद्रपाल ने बताया कि, कि अब तक मंडी में परमल धान की खरीद 12,000 क्विंटल हो चुकी है। वहीं 1509 प्राइवेट धान की खरीद 12,500 क्विंटल के करीब हो चुकी है। वहीं बाजरे की बात करें तो सरकारी खरीद 2700 क्विंटल के करीब हो चुकी है। सुचारू रूप से धान और बाजरे की खरीद हो रही है, किसानों को कोई परेशानी नहीं है। किसानों के लिए मंडी में अच्छी तरह से व्यवस्था का प्रबंध किया गया है ताकि कोई भी किसान को परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो ये थी दिन भर की कुछ ताज़ा सुर्खियों के साथ हरियाणा की खास खबरें। कल फिर होगी मुलाकात ऐसी ही खास खबरों के साथ। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए देश रोजाना। नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए देश रोजाना का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही देश रोजाना की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।